कॉस्मेटिक हो या आयरवेदिक सारी क्रीम बहुत महंगी होती हैं लेकिन अगर वही क्रीम वही विटामिन्स की गुणवत्ता से भरी हुई कि नेम आप घर में बना लो आल्मोस्ट फ्री में तो कैसा रहेगा तो मैं बवीता एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका छोटी सी रसोई में बहुत जादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगी इसके लिए हमें चाहिए एक संत्रा संत्रे का जो उपर का चिलका है वो हमें कदुकस कर लेना है हमें ध्यान ये रखना है कि इसका वाइट पार् उनको भी हलका करता है अब इसमें एड करूंगी अक्रोट मैंने दो से तीन अक्रोट ले लिए है और इसको मैं कोट कर इसका पाउडर बना लूगी और थोड़ी सी मैं यहां पर लूगी गुलाब की पंखुडियां और दो से तीन चम्मच मैं यहां पर ले रही हूँ बनाकर तैयार करेंगे मैंने ये अक्रोड का पाॉडर बना लिया था वो अभी इसमें अड्ग करेंगे अड्ड करेंगे अचे हैं ये लग भग sonancy अच्छे ARE कर बना अच्छे wiem करेंगे क्रीम करेंगे और्स ak encounter कीम कुछी ये लग बने तयार हो जाएगी है। इस सारे इंगिरिटेंट को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और फिर एक पैन में में ले लूँगी पानी, पानी हमें इसमें एड नहीं करना है, पानी को हमें कर लेना है, गरम पानी बॉइल करने के बाद हम इसमें कटोरी डग देंगे, हमें ध्यान ये रखना है, हमें कोई एसी कटोरी लेनी है जिसमें पानी उसके अंदर ना जाए अगर हम छोटी कटोरी लेंगे तो पानी बॉयल होगा तो वो कटोरी के अंदर भी जा सकता है तो हमें थोड़ी बड़ा बरतनी लेना है जो हम जिसमें हम तेल ये क्रीम तयार करेंगे पानी बॉयल हो गया था अभी मैं फ्लेम को कम कर दिया है और धीमी आज पर मैं इसको अच्छे से पका लूँगी इसके लिए 25 से 30 मिनट लगेंगे लेकिन आपको टेंशन लेने की ज़रुरत नहीं है क्योंकि हमें इसमें कुछ करना नहीं है बस 2 से 3 बार इसे बीच में चलाते रहना है और साथी ये भी ध्यान रखना है कि हमारे पैन का पानी खतम तो नहीं हो गया है आप देख सकते हैं ये बनकर अल्मोस्त तयार हो गया है लगभग इसे पकाते हुए मुझे 30 मिनट हो गया है आप देख सकते हैं कि पानी भी इसका पैन का खतम हो गया है और हमारे फूलों की पंखुडियों का color भी change हो गया है आप देख सकते हैं oil कितनी अच्छे से निकल रहा है जो हमारे अक्रोड थे उन्होंने भी तेल अच्छे से छोड़ दिया है अब हमें इसे ठंडा नहीं करना है इसी condition में हमें इसे चान लेना है क्योंकि हम ठंडा तो हमारा coconut oil जम जाएगा अभी सर्दियों का मौसम है तो मैं इसे जल्दी से छान लूँगी आप देख सकते हैं कटोरी पर भी पानी का निशान पड़ गया है अब मैं इसे चान कर इसका तेल निकाल लूँगी हमें यही चाहिए इस तेल में बहुत कुछ है विटामिन A है B6 है और विटामिन C है इसी तेल से हम अपनी क्रीम तयार करने वाले हैं और आप अगर चाहें तो जो चानने के बाद यह पंखुडिया निकलेंगी अक्रोट है इसमें गुलाब की पंखुडिया है आप इसको पीस कर या आप इसमें थोड़ा सा बेसन एड़ करके और पकने के बाद बहुत हद तक हमारे तेल में निकल गया है लेकिन अच्छे से दबाते हुए मैं इसे निकाल लूँगी देखिए कितना जितना हमने तेल डाला था उतना ही तेल हमें वापस मिल गया है क्योंकि इसमें अक्रोट का तेल भी एड हुआ है अब मैं इसमें एड क सकते हैं कुछ भूंदे मैंने गुलाब जल के एड़ की हैं अब इन्हें मैं अच्छे से मिक्स कर लूगी बस हमें यही ध्यान रखना है कि जब हम मिक्स करेंगे तो हमें इतना मिक्स करना है कि एक क्रीम फॉर्म में आ जाए इसके लिए आपको 10 से 15 मिट भी लग सकते हैं इसको इतना फेटना है जब आप इसको फेटोगे एक बार ऐसा हो जाएगा कि तेल अलग हो जाएगा और यह सारे इंगीडियंट अलग हो जाएगे बिल्कुल ऐसा ही जैसे हम तड़का लगाते हैं और मसाले डालते हैं तो मसाला अलग हो जाता है उसके बनाओगे तब आप महसूस करोगे कि आपने ये कितनी अच्छी क्रीम बना कर तयार की है आपको खुद भी अपने आपको प्राउड फिल करोगे कि आपने इतनी अच्छी क्रीम बनाई है आप इसको स्टोर करके रख सकते हो 15-20 दिन तक इसको फ्रिज में भी रगने की कोई जरूरत नहीं है अगर बात करें इसको कौन लगा सकता है तो इसको कोई भी लगा सकता है आप बच्चे के लिए भी इसको यूज कर सकते हो क्योंकि हमने इसमें कोई भी कैमिकल एड नहीं किया है और आप कितने भी इसके हो आप 80 प्लस भी हो तब भी इसको लगा सकते हो ज आप इसको lotion की तरह यूज़ कर सकते हो, आप इसको face cream की तरह यूज़ कर सकते हो, ये skin को आपके एकदम soft बना देगी और बिल्कुल भी चिप-चिपा आपको feel नहीं होगा, ये आपकी skin को moisturize भी रखे की बहुत लंबे time तक, अगर आपकी skin sensitive भी है तब भी आप इसको अपने यूज़ कर सकते हो, मेरी बेटी की skin बहुत ज्यादा sensitive है, वो सिर्फ coconut oil और बादाम का तेल लगाती है, लेकिन वो भी इस cream को use कर रही है, अगर आपने इस cream एक बार बना ली तो market की महगी cream लाना भूल जाएंगे, तो please वीडियो को like कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो subscribe करना मत भूलना और वैल आइकन जरूर दबनाएंगे